Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 1 की EVs book chapter 17 our neighbourhood. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुँचती रहे। तो चलिए बच्चों पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो हमारा चैप्टर है our neighbourhood यानी कि हमारा आस पड़ोस। तो हम आस पड़ोस के बारे में पढ़ेंगे। Arun lives near my house. Arun मेरे घर के नज़दीक रहता है। He is my neighbour. तो वह मेरा पड़ोसी है। नेबर मीन्स पड़ोसी। All the people living in this area are our neighbours. तो ऑल the people यानी कि सभी लोग जो इस एरिया में रहते हैं वो सारे हमारे पड़ोसी हैं। There are many houses, shops and big buildings in this area. तो इस एरिया में बहुत सारे घर हैं, शॉप्स हैं, houses, shops and big buildings यानी कि बड़े बड़े बिल्डिंग्स हैं इस एरिया में। All this area with houses and people forms the neighbourhood. तो इस एरिया में बहुत सारे घर, घर और लोग, हाउसेस एंड पीपल्स, तो ये सारे मिलके आस पड़ोस बनाते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा जो आस पड़ोस होता है तो आपके आस पड़ोस में जितने भी पड़ोसी हैं तो ये सारे मिलके आस पड़ोस बनाते हैं। उसके बाद देखिए, in this neighbourhood some roads are wide and some are narrow. तो देखिए इस आस पड़ोस में क्या होते हैं, कुछ रोड जो हैं वो चौड़े होते हैं और कुछ पतले होते हैं। There is a park for children to play. और वहाँ पर एक पार्क भी होता है बच्चों के खेलने के लिए। There is a market close by. और वहाँ, वहाँ से बहुत नज़दीक मार्केट भी है। We buy things from there. और हम लोग वहाँ पर से चीज़ें खरीदते हैं। In a city some neighbour neighbourhoods are very crowded. और जो शहर में क्या होता है, सिटी में कुछ आस पड़ोस होता है जो कि बहुत भीड़ भाड़ वाले होते हैं। Some neighbourhoods are close to small factories. और कुछ नेबरहुड यानी कि कुछ आस पड़ोस जो होते हैं वो स्मॉल फैक्ट्रीज से सटे हुए होते हैं, बहुत नज़दीक होते हैं। फैक्ट्रीज गिव आउट स्मोक्स। और फैक्ट्रीज जो होती है ना वो धुआं बाहर निकालती है, उससे बहुत जहरीले धुआं जो है ना वो बाहर निकलता है। Smoke makes the air dirty. और स्मोक्स जो धुआं होता है वो क्या करता है, हवा को, एयर को डर्टी कर देता है।
तो ये था आपका चैप्टर our neighbourhood जो कंप्लीट हो चुका है। आप समझ गए होंगे our neighbourhood यानी कि ये आस पड़ोस के बारे में ही है कि हमारे आस पड़ोस क्या क्या है, बिल्डिंग है, तो ये सारे चीज़ जो हमारे आस पड़ोस में होते हैं। कुछ आस पड़ोस होते हैं जो बहुत भीड़ भाड़ वाले होते हैं। हमारे आस पड़ोस में बहुत होता है कि स्मॉल फैक्ट्रीज़ होते हैं तो उससे बहुत सारे धुआँ निकलते हैं और ये हवा को गंदा कर देता है। तो ये सारे चीज़ हैं। चलिए अब हम एक्सरसाइज कर लेते हैं इसमें। तो इसमें देखिए fill in the blanks by selecting the right word from the help box. तो यहाँ पे देखिए आपको फिल करना है, ये हेल्प बॉक्स में जो है ना आपको ये वर्ड देखना है, राइट वर्ड देख के आपको इसमें फिल करना है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, फर्स्ट में the families who live near our houses are our क्या हो जाएगा, नेबर्स, यानी कि वो सारे फैमिलीज़ जो हमारे घर के नज़दीक रहते हैं तो वो क्या होते हैं, क्या कहलाते हैं, नेबर्स, यानी कि पड़ोसी कहलाते हैं। All the houses and the people in a certain area form the neighbourhood. तो जितने भी हाउसेस होते हैं और पीपल्स होते हैं तो ये सारे जो एरिया में रहते हैं तो वो सारे क्या हो जाते हैं, आस पड़ोस, ये सारे मिलके आस पड़ोस बनाते हैं। तो ये वाला हो जाएगा। उसके बाद देखिए in a neighbourhood some roads are wide and some are narrow. तो यानी कि आस पड़ोस में कुछ रोड वाइड होते हैं, कुछ नैरो होते हैं। Factories make the air dirty. Factories क्या करते हैं, एयर को डर्टी बना देते हैं। और उसके बाद है कि children play in the park, तो बच्चे पार्क में खेलते हैं। तो इस तरह से इसे फिल कर लेंगे सारे को। उसके बाद है which of these are found in your neighbourhood, write yes और नो। तो इसमें क्या करना है, तो इसमें देखिए आपके neighbourhood, आपके आस पड़ोस में अगर ये सारे चीज़ अगर हैं तो आपको यस करना है, अगर नहीं है तो नो लिखना है। तो देखिए आपके आस पड़ोस में क्या क्या चीज़ है, तो पोस्ट ऑफिस है, अगर है तो इसमें यस लिखेंगे। उसके बाद पार्क है तो यस, उसके बाद डिस्पेंसरी है तो यस, सिनेमा हॉल है तो ये नहीं है, नो करेंगे। उसके बाद शॉप्स तो यस, बस स्टॉप नो, उसके बाद बुलक कार्ट नो, और वेल तो नहीं, नो। तो ये सारे चीज़ हम लिखेंगे। तो आपके आस पड़ोस में क्या है तो आप उस हिसाब से लिखिएगा। अगर आपके आस पड़ोस में ये सारे चीज़ हैं तो आप यस लिख सकते हैं, नहीं है तो नो लिख सकते हैं। तो इस तरह से इसे बना लेंगे। उसके बाद है यहाँ पे कि give the name of any three Shops in the market near your house. तो देखिए आपको इसमें थ्री शॉप्स आपको मार्केट में जो होते हैं उसमें आपको आपके घर से जो नज़दीक होते हैं तो उसका आपको नाम लिखना है। तो देखिए कौन कौन से शॉप आपके घर से नज़दीक है तो उसका नाम लिखना है। तो जैसे कि टॉय शॉप, उसके बाद वेजिटेबल शॉप, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक शॉप। तो ये सारे अगर नज़दीक हैं तो आप लिखेंगे। उसके बाद अगर आपके घर से और कौन-कौन से शॉप नज़दीक हैं तो आप वो लिख सकते हैं अपने तरीके से। और उसके बाद देखिए, where do you have many friends in the school और इन द neighbourhood. तो देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि आपके फ्रेंड्स कहाँ पे सबसे ज़्यादा हैं, आपके स्कूल में या आपके neighbourhood में। तो कहाँ पे ज़्यादा होते हैं फ्रेंड्स? तो इन द neighbourhood, आपके आस पड़ोस में आपके ज़्यादा फ्रेंड्स मिलेंगे तो आप लिख देंगे, या अगर स्कूल में है तो आप स्कूल लिखेंगे। और यहाँ देखिए, below the pictures write city if you see the things in a city and write village if you see them in a village. तो यहाँ पे देखिए अगर आपने इस पिक्चर में जो दिया गया है, अगर आपने सिटी देखा है तो आपको इस तरह से आपको इसमें लिखना है, ये इसका नाम लिखना है, ठीक है। मतलब कि ये कहाँ का ये पिक्चर है, पिक्चर देख के आपको बताना है ये सारी चीज़ कहाँ पे हैं। तो ये देखिए ये कहाँ पे होंगे, तो ये सारे ये बिल्डिंग जो है ये कहाँ होंगे, तो ये देखिए सिटी में। और ये वाला जो है कहाँ पे होगा, विलेज में। और उसके बाद ये आपको कहाँ पे मिलेगा, बुलक कार्ट, तो ये आपको विलेज में मिलेगा। और ये देखिए कार सिटी में। तो इस तरह से आपको लिखना है। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.